जमीन पर रहने वाले प्राणियों में चीता सबसे तेज भागने वाला जानवर है चीते की अधिक्तम स्पीड 110 किलो मीटर से 120 किलो मीटर पर आर की बीच होती है दोड़ना शुरू करते ही 3 सेकिंड में चीता ये स्पीड पकड़ लेता है लेकिन सवाल ये उठता है कि चीता इतनी रफ्तार से कैसे दोड़ पाता है जानने के लिए बने रही है वीडियो के एंड तक एक चीते की लंबाई 1.1 मीटर से 1.4 मीटर तक हो सकती है चीते की पूँच की लंबाई 65 सेंटी मीटर से 80 सेंटी मीटर तक होती है चीते का वजन 34 से 54 किलोग्राम तक होता है चीते की ओस्त हाइट 32 इंच होती है दुनिया में करीब 7100 चीते हैं जिन में जाधतार अफेरिका में पाए जाते हैं भारत में चीता नहीं पाए जाते चीता सन 1952 में भारत से विल्ट हो चुके हैं इरान में करीब 50 एशिटिक चीता पाए जाते हैं चीते की तेज रफ़तार का रहसे एक चीते की जबरदस्त स्पीट का कारण उसकी एरोडाइनमिक बोडी है जिसकी वजह से हवा से कम से कम फ्रिक्शन पैदा होता है और बहुत हाइज स्पीड मिलती है जब चीता अपनी उच्चुतम स्पीड से दोड़ रहा होता है तो वह एक चलाम में 6-7 मीटर यानि 21 फीट की दूरी तैक कर रहा होता है इस हिसाफ से चीता 100 मीटर की दूरी मात्र 16 सेफ्स में पूरी कर सकता है आप सोचोगी की चीता इतनी लंबी छलाम कैसे लगा सकता है तो इसका कारण चीते के कोलर बोन की अनोफी बनावट है चीते की कोलर बोन उसके शरीर के मुख्य अस्ती पंजर से जुड़ी नहीं होती इसलिए शरीर को पूरी लंबाई में फैलने में शक्षम बनाती है चीते की स्पीड तो अद्वुथ है लेकिन चीता अपनी टॉप स्पीड पर 20 सेकिंड के अधिक नहीं दोड सकता है क्योंकि इतना फास्ट दोडने की वजह से उसकी हर्ट रेट इतनी तेज हो जाती है कि ऐसी एक दोड के बाद उसे 30 मिनट्स का अराम करना पड़ता है चीता अपनी एक दोड के कुल समय का आधा टाइम हवा में ही रहता है चीते की फूच की लंबाई उसके शरीर की लंबाई से आदे से जादा होती है यही फूच उसे दोडते समय अचानक टीका मोड 7 तन लेने में मदद करती है चीता अपनी हाई स्पीड में जादा देर तक यूँ नहीं दोड सकता चीता एक जानवर है कोई मशीन नहीं इसलिए चीते की फूड़ी की कुछ शाररिक सीमा है जब चीता एकदम से 0 से 96 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ता है तो उसके शरीर का ताप मान 40.6 डिगरी बढ़ जाता है इस प्रकार 15 सेकंड डोडने के बाद उसके शरीर का ताप मान 43 डिगरी तक बढ़ जाता है इसकी वजह से जीते को अपनी स्पीड धीमी करनी पड़ती है नहीं तो हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर पढ़ने से उसकी मृत्यू भी हो सकती है जीता ऐसा शिकार चुनता है कि कम डूरी दोडना पड़े योकि कम डूरी में उसकी स्पीड को कोई टकर नहीं दे सकता है जीता चानता है कि वो बहुत देर तक नहीं दोड पाएगा इसलिए वो घात लगा कर शिकार करता है चीता और रेसिंग स्पोर्ट्स कार की रेस में कौन जीतेगा असल में चीता और रेसिंग कार की 100 मिटर रेस में स्पोर्ट्स कार ही जीतेगी लेकिन असलरेशन की बात की जाए तो दुनिया की कोई भी कार चीता का मुकाबला नहीं कर सकती इसका मतलब ये है कि चीता और कार की रेस के शुरुआत में चीता ही आगे होगा लेकिन बाद में रेसिंग कार स्पीड पकड़ लेगी और आगे निकल जाएगी चीता एक जटके में 112 से 128 किलोमीटर पर आर का असलरेशन पैदा कर सकता है जो कि किसी भी कार के बसकी बाहर की बात है उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर हाँ तो लाइक और शेयर कर दे अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे चल्वी से सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन पैल को भी प्रेस कर दे ताकि सभी नियू वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले